बात करते हैं सीधा सुनते हैं प्रधानमंदी नरेंद मोधी को जो मन की बात कर रहे हैं बेंगलूर से अनुपराव, नोएडा से देविश, ठाने से सुजीत, इन सभी ने कहा मोधी जी इस बार मन की बात का पच्चतरवा एपिसोड है इसके लिए आपको बथाई, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आपने इतनी बारी नजर से मन की बात को फॉलो किया है और आप जुड़े रहे हैं, यह मेरे लिए बहुत ही गर्व का विशय है, आनन का विशय है मेरी तरब से भी आपका धन्यवाद है है मन की बात के सभी स्रोताओं का भार वेक्त करता हूँ क्योंकि आपके साथ के बिना इस सफर सम्भवी नहीं था ऐसा लगता है, मानो यह कल की ही बात हो जब हम सभी ने एक साथ मिलकर यह बैचारी की आत्राश शुरू की थी तब 3 अक्तूबर 2014 को विजया दिसमे का पावन परव था और संयोग देखिए कि आज होली का दहन है एक दीप से ज़ले दूसरा और राष्ट रोशन हो हमारा इस भावना पर चलते चलते हमने ये रास्ता ताय किया है हम लोगों ने देश के कौने कौने से लोगों से बात की और उनके असाधारन कारियों के बारे में जाना आपने भी अनुभव किया होगा हमारे देश के दूर दराज के कौने में भी कितनी अभूत पुरोख शमता पड़ी हुई है भारत मा की गोद में कैसे कैसे रत्न पल रहे है यह अपने आप में भी एक समाज के प्रती देखने का समाज को जानने का समाज के सामर्थ को पहचानने का मेरे लिए उज़े का अधभूत अनुभव रहा है इन 75 एपिसोर्स के दोरान कितने कितने विशवयों से गुजरना हुआ कभी नदी की बाद, तो कभी हमाले की छोटियों की बाद तो कभी रहीस्तान की बाद, कभी प्राकूति का अबदा की बाद तो कभी मानो सेवा के अनगिनत कठाओं के अनुभूती कभी टेक्नोलोजी का आविश्कार तो कभी किसी अंजान कोने में कुछ नया कर दिखाने वाले किसी के अनुभव की कथा अब आप देखिए चाहे स्वच्छता की बात हो चाहे हमारे हेरिटेज को समानने की चर्चा हो अर इतना ही नहीं खिलोने बनानी की बात हो क्या कुछ नहीं था शायद कितने विश्यों को हमने इस पर्स किया है तो वो भी शायद अंगिनत हो जाएंगे इस दोरान हमने समय समय पर महान विभूतियों को सद्धान लिदी उनके बारे में जाना जिन्होंने भारत के निर्मार में अतुलनी ये योगदान दिया है हम लोगोंने कई वैश्विक मुद्वपर भी बात की उनसे प्रेना लेने की कोशिश की है कई बाते आपने मुझे बताई कई आइडिया दिये एक प्रकार चाहिए इस विचार यात्रा में आप साथ साथ चलते रहे जूडते रहे और कुछन को नया जोडते भी रहे मैं आज इस प्रचतरवे एपिसोड के समय सबसे पहले मन की बात को सफल बनाने के लिए सम्रुद्ध बनाने के लिए और इस से जूड़े रहे के लिए हर स्रोता का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों देखिए कितना बड़ा सुगत से योग है आज मुझे पचतरवी मन की बात करने का अफसर और यही महिना आज हाजी के पचतर साल के अमरुत महोतसव के आरम का महिना अमरुत महोतसव दाड़ी यात्रा के दिन से शुरू हुआ था और पंद्रा आगस दोजार तेईस तक चलेगा अमरुत महोतसव से जूड़े कारकम पुरे देश में लगातार हो रहे हैं अलग-अलग जगहों से इन कारकमों की तश्विरें जानकारियां लोग शैर कर रहे हैं नमु एप पर ऐसी ही कुछ तश्विरों के साथ साथ जारखन के नवीन ने मुझे एक संदेश बेजा है उन्होंने लिखा है कि उन्होंने अमरुत महुत्सव के कारकम देखे और ताई किया कि वो भी स्वाधिन्ता संग्राम से जुड़े कम से कम दस स्थानों पर जाएंगे उनके लिष्ट में पहला नाम भगवान बिरसा मुंडा के जन्मस्थान का है नवीन ने लिखा है कि जार्खन के आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों के कहानिया वो देश के दूसरे हिस्व में पहुचाएंगे भाई नवीन आपकी सोच के लिए आपको बढ़ाई देता हूँ साथियों किसी स्वाधिनता सेनानी की संगर्श गाता हो किसी स्थान का इतिहास हो देश की कोई सांसकूर्ति कहानी हो अमृत महोत्सव के धोरान आप उसे देश के सामने ला सकते हैं देश माच्चियों को उसे जोडने का मध्यम बन सकते हैं आप देखीगा देखते ही देखते हैं अमरुत महुत सव ऐसे कितने ही प्रेणे दाई अमरुत बिंदों से भर जाएगा और फिर ऐसी अमरुत धारा बहेगी जो हमें भारत की आजादी के सो वर्स तक प्रेणा देगी देश को नई उचाई पर ले जाएगी कुछन कुछ करने का जज़वा परदा करेगी आजादी के लड़ाई में हमारे सेनानियों ने कितने ही कस्ट इसलिए से हैं क्योंकि वो देश के लिए त्याग और बडिदान को अपना कर्तवे समझते थे उनके त्याग और बडिदान के अमर गहां थाए अब हमें सतत कर्तवे पत के लिए प्रेडित करें और जैसे गीता में भगवान कुछने ने कहा है नियतम कुरू कर्म त्वम कर्म ज्यायो हकर्मन हा उसी भाव के साथ हम सब अपने नियत कर्तवियों का पूरी निष्ठा से पानन करें और आजहाजी कामरूत महुतसव का मतलब यही है कि हम नए संकल्प करें उन संकल्पों को सिद्ध करने के लिए जी जान से जुट जाएं और संकल्प वो हो जो समाज की भलाई के हो देश की भलाई के हो भारत के उजवल भविश्च के लिए हो और संकल्प वो हो जिसमें मेरा अपना स्वयम का कुछ ने कुछ जिम्मा हो मेरा अपना कर्तव भी जुड़ा हुआ हो मुझे विश्वास है गीता को जीने का ये सुवन आउसर हम लोगों के पास है मेरे पहरे देश वास्यों पिछले वर्ष ये मार्च का ही महिना था देश ने पहली बाद जनता कर्फिव सब्द सुना था लेकिन इस महान देश की महान प्रजा की महाशक्ति का अनुभाव देखिए जनता कर्फिव पुरे विश्व के लिए एक अचरज बन गया था अनुशासन का ये अभुद्पुर्व उधारन था आने वाली पीडियां इस एक बात को लेकर के जरूर गर्व करेगी उसी प्रकार से हमारे कोरोना वारियर्स के प्रती सम्मान आदर थाली बजाना ताली बजाना दिया जलाना आपको अंदाज नहीं है करोना वारियर्स के दिल को कितना चूग गया था वो और वही तो कारण है जो पूरी साल भर बे बिना थके बिना रुके डटे रहे देश के एक एक नागरिक की जान बचाने के लिए जी जान से जूजते रहे पिछले साल इस समय सवाल था कि कोरोना की वैक्सिन कब तक आएगी साथियों हम सब के लिए गर्व की बात है कि आज भारत दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन प्रोग्रेम चला रहा है वैक्सिनेशन प्रोग्रेम के तस्विरों के बारे में मुझे भूनेश्वर की पुष्पा शुक्रा जी नहीं लिखा है उनका कहना है कि गर के बड़े बुजुर्गों में वैक्सिन को लेकर जो उत्सा दिक रहा है उसकी चर्चा मैं मन की बात में करूँ साथियों सही भी है देश के कौने कौने से हम ऐसी खबरे सुन रहे हैं ऐसी तस्विरे देख रहे हैं जो हमारे दिल को छुझाती है यूपी के जौनपूर में 109 वर्स की बुजुर्ग मा राम दुलिया जी ने टिका लगवाया है ऐसे ही दिल्ली में भी 107 साल के केवल कुशन जी ने वैक्सिन की डोड ली है हाइदराबाद में 100 साल के जय चौदरी जी ने वैक्सिन लगवाई और सभी से अप्लिल भी है कि वैक्सिन जिरू लगवाई मैं ट्वीटर फेस्बूक पर भई ये देख रहा हूं कि कैसे लोग अपने घर के बुजुर्गों को वैक्सिन लगवाने के बाद उनकी फोटो अपलोड कर रहे हैं केरल से एक युवा आनंद नायर ने तो इसे एक नया शब्द दिया है वैक्सिन सेवा ऐसे ही संदेश दिल्ली से शिवानी हिमाचल से हिमान्सू और दूसरे कई युवाउने भी बेजे हैं मैं आप सभी सोताओं के इन विचारों के सरहना करता हूँ इन सब के बीच कोरोना से लड़ाई का मंतर भी जरूर याद रखें दवाई भी कड़ाई भी और सिर्ब मुझे बोलना ऐसा नहीं हमें जीना भी हैं बोलना भी हैं बताना भी हैं और लोगों को भी दवाई भी कर्तिबद बनाते रहना है। मेरे प्यारे देश्टवास्चिacious ! बुघे आज इंद्वर के रहने वाली Sumya Najee को धनिवात करना है। उन्होंने एक विषै के बारे मेरा ध्यान आकर सित्थ किया है। और इसका जिक्र मन की बात में करने के लिए कहा है ये विशा है भारत की क्रिकेटर मिताली राज जी का नए रिकॉर्ड मिताली जी हाली में अंतराश्टिय क्रिकेट में दस हजार रन बनाने वाली पहली भारतिय महिला क्रिकेटर बनी है उनकी इस उपलब्धी पर बहुत बह बढ़ाई वन्डे इंटरनेशनल्स में साथ हजार रन बनाने वाली भी वो अकेली अंतर राष्टिय महिला खिलागे हैं महिला क्रिकेट के ख्षेत्र में उनका योगदान बहुत शांदार है दो दसकों से जादा के कैरियर में मिताली राज्जी ने हजारों लाखों को प्रे क्रिकेटरों बलकि पूरूस क्रिकेटरों के लिए भी एक प्रेयना है साथियों ये दिल्चस्प है इसी मात मेहने में जब हम महिला दिवस सेलिबरेट कर रहे थे तब कई महिला खिलोडियों ने मेडल्स और रेकॉर्ड्स अपने नाम किये हैं दिल्ली में आयोजेज शु के मामले में भी भारत ने बाजी मारी ये भारत के महिला और पुरुष निशानेवाजों के शांदार प्रदसन की वज़सरी संबह हो पाया इस बीच पीवी सिंदू जी ने बी डवल्यू एफ स्वीज ओपन सुपर 300 टूनामेंट में सिल्वर मेल जीता है आज एजुकेश बेटियां अपनी अलग पहचान बना रही है मुझे विशेश खुसी इस बात से है कि बेटियां खेलों में अपना एक नया मुकाम बना रही है प्रफेशनल चोईस के रूप में स्पोर्स एक पसंद बनकर उभर रहा है मेरे पहरे देश्वासियों कुछ समय पहरे हुई मै ऐले टाइम इंडिया समीट आपको याद है ना इस समीट में मैंने क्या कहा था क्या है स्वाभाविक है इतने कारकम होते रहते हैं इतनी बाते होती रहती है हर बार कहां याद रहती है और उतना ध्यान भी कहां जाता है स्वाभाविक है लेकिन मुझे अच्छा लगा कि मेरे एक आग्रह को गुरु प्रसाद जी ने बहुत दिल्चस्प में लेकर आगे बढ़ाया है मैंने इस समिट में देश के लाइट हाउस कंप्लेक्सिस के आसपास तूरिजम फेसलेटिज विक्सित करने के बारे में बात की थी गुरु प्रसाद जी ने कमिल नाडु के दो लाइट हाउसों चेन्ने लाइट हाउस और महाबलेकुरम लाइट हाउस की 2019 की अपनी आत्रा के अनुभवों को साजा किया है उन्होंने बहुत ही रोचक फेक्ट शेयर किये जो मन की बात सुनने वालों को भी हैरान करेंगे जैसे चेन्ने लाइट हाउस दुनिया के उन चुनिंदा लाइट हाउस में से एक है जिन में एलिवेटर मौजूद है यही नहीं भारत का यह इकलोता लाइट हाउस है जो सहर की सीमा के अंदर स्थीत है इसमें बिजली के लिए सोलार पैनल भी लगे है गुरु प्रसाद जी ने लाइट हाउस के हेरिटेज मुजियम के बारे में भी बात की जो मरीन नविगेशन के इतिहास को सामने लाता है मुजियम में तेल से जनने वाली बड़ी बड़ी बत्तियां केरोसिन लाइट्स पैट्रोलियम वेपर और पुराने समय में प्रवोग होने वाले बिजली के लेंप प्रदर्शित किये गए है बारत के सबसे पुराने लाइट हाउस के बारे में भी गुरु प्रसाद जीने पिस्तार से लिखा है उनका कहना है इस लाइट हाउस के बगल में सेंकडों वर्थ पहले पल्लव राजा महेंद्र वर्मन प्रथम द्वारा बनाये गया उलकनेश्वरा टेंपल है साथियों मन की बात के दोरान मैंने परियतन के विविन पहलों पर अनेक बार बात की हैं लेकिन ये लाइट हाउस तूरिजम के लियाद से यूनिक होते हैं अपनी भव्य समरचनाओं के कारण लाइट हाउस हमेशा से लोगों के लिए आकर्शन के केंद्र रहे हैं परियतन को बढ़ावा देने के लिए भारत में भी 71 लाइट हाउस हैं इन सभी लाइट हाउस में उनकी क्षमताओं के मुताबिक मीजियम एंपी थियेटर ओपन एर थियेटर काफेट एरिया चिल्डर्स पार्क इको फ्रेंड कोटेजी और लैंड्सकेपिंग तेयार किये जाएंगे वैसे लाइट हाउस की बात चल सही है तो मैं एक यूनिक लाइट हाउस के बारे में भी आपको बताना चाहूंगा यह लाइट हाउस गुजरात के सुरंदगर जिले में जिंज्युवारा नाम के एक स्थान में हैं जानते हैं यह लाइट हाउस क्यों खास हैं खास इसलिए हैं क्योंकि जहां यह लाइट ह वहां से अब समुद्र तर सो किलोमिटर से भी अधिक दूर है आपको इस गाउं में ऐसे पत्थर भी मिल जाएंगे जोहें बताते हैं कि यहां कभी एक व्यस्त बंदर गहा रहा होगा यानि इसका मतलब यह है कि पहले कोश्ट लाइन जिंजुवाड़ा तक थी समंदर का घर बढ़ना पीछे हो जाना इतनी दूर चले जाना ये भी उसका एक स्वरूप है इसी महने जापान में आई विक्राल सुनामी को दस वस हो रहे हैं इस सुनामी में हजारों लोगों की जान चली गई थी ऐसी एक सुनामी भारत में 2004 में आई थी सुनामी के दोरान हमने अपने लाइट हाउस में काम करने वाले हमारे 14 कर्मचारियों को खोड़ दिया था अंडवान निकोबार में और तमिल नाडु में लाइट हाउस पर वो अपनी जूटी कर रहे थे कड़ी मेहनत करने वाले हैं हमारे इन लाइट कीपर्स को मैं आदर पूरवक स्रधानली देता हूँ और लाइट कीपर्स के काम की भूरी भूरी प्रसंशा करता हूँ प्रिय देश्वासियों जीवन के हर कशेत्र में नयापन आधुनिक्ता अनिवारिय होती है वरना वोही कभी-कभी हमारे लिए बोज़ बन जाती है भारत के कृशी जगत में आधुनिक्ता ये समय की मांग है बहुत देर हो चुकी हैं हम बहुत समय गमा चुके हैं एग्रिकल्चर सेक्टर में रोजगार के नए एफसर पैदा करने के लिए किसानों की आई बढ़ाने के लिए परामपरागत क्रिशी के साथ ही नए विकल्पों को नए नए इनोवेशन्स को अपनाना भी उतना ही जरूरी है वाइट रिवालूशन के दवरान देश ने इससे अनुभव किया है अब बी फार्मिंग भी ऐसा ही एक विकल्प बन करके उभर रहा है बी फार्मिंग देश में शहद क्रांती या स्विट रिवालूशन का आधार बना रही है बड़ी संख्या में किसान इससे जुड़ रहे हैं इनॉवेशन कर रहे हैं जैसे कि पस्चिम मंगार के दार्जिरिंग में एक गाव है गुर्दुंग पहडों की इतनी उचाई भवगलिक दिक्कत है लेकिन यहां के लोगों ने हनी बी फार्मिंग का काम शुरू किया और आज इस जगह पर बने शहद की मधु की अच्छी माग हो रही है इससे किसानों की आमदनी भी बढ़ रही है पस्चिम मंगाल के ही सुन्दर बन इलाकों का प्राकूर्टिक और्गेनिक हनी तो देश दुनिया में पसंद किया जाता है ऐसा ही एक व्यक्तिकत अनुहों मुझे गुजरात का भी है गुजरात के बनास काठा में बस 2016 में एक आयोजन हुआ था उस कारिकम में मैंने लोगों से कहा यहां इतनी संभावना हैं क्यों ने बनास काठा और हमारे यहां के किसान स्वीट रिवालुशन का नए अध्याय लिखे आपको जानकर खुशी होगी इतने कम समय में बनास का काठा शहद उत्पादन का प्रमुक केंदर बन गया है आज बनास काठा के किसान हनी से लाखों रुपीए सालाना कमा रहे हैं ऐसा ही ये गुदारण हर्याना के यमुना नगर का भी है यमुना नगर में किसान भी फार्मिंग करके सालाना कई सौट टन शहद पढ़ा कर रह अपनी आए बढ़ा रहे हैं किसानों की इस महनत का परिणाम है कि देश में शहत का उत्वादन लगातार बढ़ रहा है और सानाना करीब सवा लाग टन पहुँचा है इसमें से बड़ी मात्रा में शहत विदेशों में निर्याद भी हो रहा है साथियों हनी बीब फार्मिंग में केवर सहत से ही आए नहीं होती बलकि बीब वैक्स भी आए का एक बहुत बड़ा माध्यम है फार्मा इंडुस्ट्री, फूर्ड इंडुस्ट्री, टेक्स्टाइल और कॉस्मेटिक इंडुस्ट्री हर जग बीब वैक्स की डिमांड है हमारा देश फिलहार बीब वैक्स का आयात करता है लेकिन हमारे किसान अब ये स्थिती तेजी से बदल रहे है यानि एक तरह से आत्मा निर्भर भारत भ्यान में मदद कर रहे है आज तो पूरी दुनिया आयुरुवेट और नेचरल हेल्थ प्रोडक्स की और देख रही है ऐसे में हनी की मांग और भी तेजी से बढ़ रही है मैं चाहता हूँ देश के जादा से जादा किसान अपनी खेती के साथ साथ भी फार्मिंग से भी जुड़े ये किसानों की आई भी बढ़ाएगा और उनके जीवन में मिठाद भी घोलेगा मेरे प्यारे देश वास्यों अभी कुछ दिन पहले वर्ल स्पैरो डे मनाया गया स्पैरो यानि गोरिया कहीं इसे चकली बोलते हैं कहीं चीमनी बोलते हैं कहीं गौन चीरी का कहा जाता है पहले हमारे घरों की दिवारों पर आसपास के पैड़ों पर गोरिया चहती रहती थी लेकिन अब लोग गोरया को ये कहकर याद करते हैं कि पिछली बार बरसो पहले गोरया देखा था आज इसे बचाने के लिए हमें प्रयास करने पड़ रहे हैं मेरे बनारस के एक साथी इंदरपान सी बत्राजी ने ऐसा काम किया है जिसे मैं मन की बात के सोताओं को जरूर बताना चाहता हूं बत्राजी ने अपने घर को ही गोरया का आश्याना बना दिया है इन्होंने अपने घर में लकडी के ऐसे घोशले बनवाए जिन में गोरया आसानी से रह सके आज बनारस के कई घर इस मुहिम से जूट रहे है इससे इन घरों में एक अध्भूत प्रकृतिक वात्राण भी बन गया है मैं चाहूंगा प्रकृति, परियावन, प्रानी, पक्षी जिन के लिए भी बन सके कम ज़्यादा प्रयास हमें भी करने चाहिए जैसे एक साथ ही है विजय कुमार काबी जी विजय जी औरीशा के केंदर पाड़ा के रहने वाले हैं केंदर पाड़ा समुद्र के किनारे हैं इसलिए इस जिले के कई गाउं ऐसे हैं जिन पर समुद्र की उंची लहरों और साइक्रोन का खत्रा रहता है इसे कई बार बहुत नुक्सान भी होता है विजे जी ने महसूस किया कि अगर इस प्रकुर्तिक तबाही को कोई रोक सकता है तो वो प्रकुर्ति ही रोक सकती है फिर क्या था विजे जी ने बड़ा कोड गाउं से अपना मिशन शुरू किया उन्होंने बारा साल साथियों बारा साल महनत करके गाउं के बाहर समुदरी की तरफ पचीस एकर का मेंगरो जंगल खड़ा कर दिया आज ये जंगल इस गाउं की सुरुक्षा कर रहा है ऐसा ही काम ओडिशा के ही पारादिब जिले में एक इंजिनियर अमरेज सामंती जी ने किया है अमरेज जी ने छोटे छोटे जंगल लगाए है जिन से आज कही गाउं का बचाव हो रहा है साथियों इस तरह के कामों में अगर हम समाज को साथ जोड ले तो बड़े परणाम आते हैं जैसे तमिल नारु के कोईमटोर में बस कंड़क्टर का काम करने वादे मरी मुथू योगनातन जी है योगनातन जी अपनी बस के यात्रियों को टिकर देते हैं तो साथ में ही एक पौधा भी मुप्त देते हैं इस तरह योगनातन जी नजाने कितने ही प्रेड लगवा चुके हैं योगनातन जी अपने वेतन का कापी हस्सा इसी काम में खर्च करते आ रहे हैं अब इसको सुनने के बाद ऐसा कौन नागरिक होगा जो मरी मुथू योगनातन जी के काम की प्रसंसा न करे मरदे से उनके इस प्रयासों को बहुत बधाई देता हूँ उनके इस प्रेरक कारे के लिए मेरे प्यारे देशवासियों वेस्ट से वेल्थ यानि कचरे से कंचन मनाने के बारे में हम सबने देखा भी हैं सुना भी हैं और हम भी औरों को बताते रहते हैं कुछ उसी प्रकार से वेस्ट को वेल्यू में बदलना के भी काम किया जा रहा है ऐसा ही ये गुदारन केरल के कोची के सैंट टेरेसा कॉलेज का है मुझे आद है कि 2017 में मैं इस कॉलेज के केंपस में एक बुक रेडिंग पर आधारित कारकम में सामिश हुआ था इस कॉलेज के स्टूडन्स री उजेबल टॉइज बना रहे हैं वो भी बहुत क्रियेटिव तरीके से ये स्टूडन्स तो पिएम मोदी के मन की बात की पिछतरवा संसकरण हम सभी सुन रहे थे कई विश्यों को समाहित कर पिएम मोदी संबोधार रहे हैं